सामाजिक सुरक्षा pension योजनाओं के तहत लाभार्थियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी आई है। अक्टूबर महीने की pension राशि में बढ़ोतरी की गई है और अब विधवा, दिव्यांग और वृद्ध व्यक्तियों को पैंतालीस सौ रुपये प्रति माह pension मिलेगी। यह वृद्ध समाज के कमजोर वर्गों के जीवन स्तर में सुधार लाने के लिए सरकार द्वारा उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम है। इस बढ़ी हुई pension राशि से लाखों लोगों को लाभ मिलेगा जो अपने दैनिक खर्चों को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। यह न केवल उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार लाएगा, बल्कि उन्हें एक सम्मानजनक जीवन जीने में भी मदद करेगा। आइए इस नई pension योजना के बारे में विस्तार से जानें। इस वीडियो में इससे पहले सब्सक्राइब करें Anmol Sewa को। Pension योजना का परिचय। सामाजिक सुरक्षा pension योजना समाज के कमजोर वर्गों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए शुरू की गई एक महत्वपूर्ण पहल है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य विधवाओं, दिव्यांगों और वृद्ध व्यक्तियों को वित्तीय सहायता देकर उनके जीवन स्तर में सुधार लाना है। Pension राशि में वृद्धि का कारण। सरकार ने pension राशि में वृद्धि करने का फैसला कई कारणों से लिया है। बढ़ती महंगाई, मुद्रास्फीति के कारण बढ़ती कीमतों से निपटने में मदद करना, जीवन स्तर में सुधार, लाभार्थियों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाना, सामाजिक सुरक्षा, कमजोर वर्गों को बेहतर सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, आर्थिक सशक्तिकरण, लाभार्थियों को आर्थिक रूप से स्वतंत्र बनाने में मदद करना। विधवा pension योजना। विधवा pension योजना उन महिलाओं के लिए है जिन्होंने अपने पति को खो दिया है और जिनके पास आय का कोई अन्य स्रोत नहीं है। इस योजना के तहत अब विधवाओं को पैंतालीस सौ रुपये प्रति माह की pension मिलेगी। पात्रता मानदंड। आवेदक की आयु 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम होनी चाहिए। आवेदक का पुनर्विवाह नहीं हुआ होना चाहिए। आवश्यक दस्तावेज: आधार कार्ड, पति का मृत्यु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, बैंक पासबुक की कॉपी। दिव्यांग pension योजना। दिव्यांग pension योजना का उद्देश्य शारीरिक या मानसिक रूप से विकलांग व्यक्तियों को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। इस योजना के तहत अब दिव्यांग व्यक्तियों को चार सौ रुपये प्रति माह की pension मिलेगी।